डियर स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने डिस्ट्रक्टर के बारे में जाना। इस वीडियो में हम जो बात करेंगे, हमारा टॉपिक रहेगा ऑपरेटर Overloading। ऑपरेटर Overloading से पहले हम पढ़ चुके हैं फंक्शन Overloading, कंस्ट्रक्टर Overloading. देखो, जब Overloading की बात आती है तो एक ही चीज को अनेक तरह से देखा जाए, यानी कि पॉलीमॉर्फिज्म को कॉन्सेप्ट को ये यूज करते हैं। पॉलीमॉर्फिज्म मतलब सिंगल इंटरफेस मल्टीपल मेथड्स। तो फंक्शन Overloading में क्या था? One name can be shared by multiple functions. दूसरा, कंस्ट्रक्टर Overloading में एक ही क्लास के अंदर एक से ज्यादा कंस्ट्रक्टर्स होते थे, क्योंकि कंस्ट्रक्टर के नाम सबके सेम होते हैं, क्योंकि क्लास का नाम जैसा होता है, इसलिए वो थी कंस्ट्रक्टर Overloading. अब नई चीज आ गई क्या? ऑपरेटर Overloading. तो ऑपरेटर Overloading है क्या? When one operator is used for multiple operations, जब एक ऑपरेटर को एक से ज्यादा कामों के लिए यूज किया जाने लगे तो समझ जाना it has become the operator overloading. अब आप कहते हैं क्या एक ऑपरेटर को दो काम के लिए कैसे, एक प्लस को माइनस के लिए? हाँ हाँ, यूज करके दिखा सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि प्लस को अगर माइनस की तरह से यूज करने लगे या किसी और काम करने के लिए यूज करने लगे तो वो ऑपरेटर क्या हो जाएगा? ओवरलोड। अरे आप ये सोचो कि अगर प्लस इंटीजर्स को जोड़ता है और कैरेक्टर्स को जोड़ने लगे, यानी कि कॉन्कैटिनेट करने लगे, तो ये भी Overloading होगी। बट हम जो यहाँ पे एक एग्जांपल देंगे उसमें क्या होगा, एक, दो इंटीजर्स या दो फ्लोट्स को जोड़ने का काम तो प्लस ऑपरेटर करता है। आज हम ये सिखाएंगे कि एक, दो ऑब्जेक्ट जिनकी अलग-अलग ढेर सारी वैल्यूज हैं वो आपस में कैसे जुड़ें, और जोड़ेंगे ऑब्जेक्ट जोड़ेंगी वैल्यूज, बस यही काम ऑपरेटर की Overloading हो जाएगा। तो देखो, पहले ऑपरेटर Overloading के बारे में जानते हैं, फिर आगे हम एग्जाम्पल में बात करेंगे। If an operator, board पे लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है, if an operator is used for two or more operations we can say this situation becomes the operator overloading. ठीक है, फॉलोइंग कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो ऑपरेटर Overloading में जनरली देखे जाते हैं। जैसे कि पहली बात कही, single operator can be used for two or more operations. दो या दो से ज्यादा ऑपरेशंस के लिए जब एक ऑपरेटर काम करने लगता है, ये कहलाता है। फिर उसके बाद एक और पॉइंट लिखा है, an operator keyword is used for this task. इस काम के लिए हम क्या यूज करते हैं, एक ऑपरेटर कीवर्ड यूज करते हैं। Operator keyword is succeeded by the operator symbol. जिस ऑपरेटर सिंबल को ओवरलोड करना है उसके आगे क्या लिखा जाता है, ऑपरेटर कीवर्ड लिखा जाता है, और फिर उसके नीचे फंक्शन डिफाइन किया जाता है जो उसका काम होता है, नया काम जो हम डिफाइन करते हैं इस तरह से। फिर कहते हैं ऑपरेटर Overloading भी सपोर्ट करती है उसी कॉन्सेप्ट को जिस तरह से और सारे Overloading कर रही थी, क्या, पॉलीमॉर्फिज्म को। तो पॉलीमॉर्फिज्म भी कौन सी, कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म। ठीक है, तो ये सब पॉइंट्स थे जो हम ये बताने जा रहे थे क्या ऑपरेटर Overloading क्या होती है। Overloading फिर दो तरह से होती है इसकी, एक तो यूनियरी, यूनरी ऑपरेटर की Overloading और एक बाइनरी ऑपरेटर की Overloading. दोनों में इसी वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखो आते हैं फिर एग्जाम्पल देखते हैं। एक मैंने प्रोग्राम कभी आपको सिखाया है पहले वीडियोस में, आप आई बटन प्रेस करके देख भी सकते हैं। उस वीडियो का नाम है या प्रोग्राम का नाम है object can be passed and returned from a member function. बस वही एग्जांपल आप दोबारा से पढ़ें और पढ़ने के बाद उसको मैं ऑपरेटर Overloading में कन्वर्ट करने जा रहा हूं। देखो दो वेरिएबल थे, एक गेट डेटा फंक्शन के द्वारा हमने एक्स और वाई को इनिशियलाइज किया, शो डेटा के द्वारा दोनों को शो किया था और फिर एक ऑब्जेक्ट को पास किया था, एक के थ्रू कॉल किया था और एक को रिटर्न किया था। ये दोनों वैल्यूज जुड़ के आ रही थी और उसके बाद रिटर्न हो रहा था। यहाँ पे O B one, O B two, दो ऑपरेटर, दो ऑब्जेक्ट थे, दोनों ऑब्जेक्ट की गेट वैल्यू करी, फिर उसके बाद क्या किया, दोनों को जोड़ा और Output OB3 के थ्रू शो कर दिया। Output एक बार दिखा के फिर मैं आगे बढ़ूंगा। मैंने यहां वन, वन और टू और फाइव और सेवन ऐसे वैल्यूज ली। वन में फाइव जुड़ा सिक्स आया, सेवन में टू जुड़ा नाइन आया। इस तरह से आप कह सकते हैं कि ये प्रोग्राम बिल्कुल वही काम कर रहा है जो मैंने वहां सिखाया था। लेकिन अगर मैं आपसे एक बात कहूं कि यहां पे इस डॉट एड की जगह पे प्लस लगा दूं और उसके बाद इसे बंद कर, देखो इस तरह से अगर कर दूं तो क्या ये चल पाएगा? मैं अगर यहां पे कंपाइल करता हूं, देखो एरर आ जाती है। ये एरर ये कहती है कि plus operator can not be use for this operation, नहीं कि जोड़ना ऑब्जेक्ट्स को नहीं जोड़ेगा, इंटीजर्स को जोड़ेगा, फ्लोट्स को जोड़ेगा, ऐसे करेगा। तो फिर इसको करने के लिए मुझे एक ऑपरेटर को ओवरलोड करना पड़ता है। ओवरलोड करने के लिए मैं सेम फंक्शन जो आपको सिखाया हुआ है यूज करता हूं। यहाँ पे ऑपरेटर ओवरलोड करके दिखाता हूं। यहाँ कीवर्ड लिखते हैं ऑपरेटर और फिर उस सिंबल को लिखा जाता है जिसे हमें क्या करना है, ओवरलोड करना है। ठीक है, तो इस तरह से अगर मैं कर दूं तो देखो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने लगेगा। ऑपरेटर ये ओ कैपिटल बन गया, सॉरी। देखो अब ये कीवर्ड, क्योंकि ऑपरेटर कीवर्ड है आप कैपिटल यूज नहीं कर सकते। देखो मैंने इसे चलाया और प्रोग्राम एग्जीक्यूट हुआ। इसमें क्या आया, वन टू फाइव सेवन, Output एकदम सेम है। इसका मतलब यह हुआ कि ऑपरेटर यहां ओवरलोड हो चुका है, इस प्लस का काम डिफाइन हो चुका है। और अगर डिफाइन हो चुका है तो जो हम इस फंक्शन के अंदर कर रहे हैं इस प्लस के कर जो, जोड़ने पे, देखो यहां पे क्या हो रहा है, बिल्कुल वही हो रहा है जो मैं चाह रहा हूं। अब आप कहेंगे क्या माइनस कर सकते हो? बिल्कुल। अगर मैंने यहां माइनस किया और एक में मैंने मल्टीप्लाई किया तो एक वेरिएबल तो इनका एक्स एक्स माइनस होगा और वाई वाई दोनों का क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा। चला के दिखाते हैं। इसका Output है वन, चलो वन की जगह टू और थ्री डालते हैं और वहां फाइव और सेवन डालते हैं। टू और टू और फाइव में माइनस हो रहा है, यानी कि two minus five minus three आया, और three into seven twenty one, तो ट्वेंटी वन आ रहा है। इस तरह से आप एक ऑपरेटर को कोई भी काम डिफाइन कर सकते हैं इस तरह से अपना एक फंक्शन बना के, ठीक है। तो ये था ऑपरेटर Overloading, जिसमें अभी हमने किसकी Overloading करी थी, प्लस की। प्लस क्या था, प्लस एक बाइनरी ऑपरेटर था। तो इस तरह से हम कहेंगे कि it is a overloading, it is an overloading of binary operator. अब मुझे दिखानी है यूनरी ऑपरेटर की Overloading. यूनरी ऑपरेटर ओवरलोड कैसे होता है और यूनरी ऑपरेटर होता कौन सा है। जैसे प्लस प्लस और माइनस माइनस, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट जो आप यूज करते हैं वो यूनरी ऑपरेटर होते हैं। उनको कैसे ओवरलोड करते हैं मैं आपके सामने लेके आता हूं। देखो अभी इस प्रोग्राम में जो आपके सामने आने वाला है इसमें मैं दिखा रहा हूं एक प्लस प्लस ऑपरेटर को कैसे, पूरा प्रोग्राम जो का त्यों है, बट फर्क कहां पे है कि यहां एक ऑब्जेक्ट पास जो किया गया था वो मैंने खत्म कर दिया है, क्योंकि बाइनरी ऑपरेटर के लिए तो दो ऑपरेंट चाहिए, एक प्लस दूसरा ऑपरेंट, तो इस तरह से दो की जरूरत थी, लेकिन यहां तो एक ही ऑपरेंट की जरूरत है, तो there is no need to put one argument with this function. इसका मतलब यह हुआ कि हमें यहां आर्ग्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है। मैंने आर्ग्यूमेंट हटाया और क्या किया, ओ बी थ्री तीसरे ऑब्जेक्ट में या दूसरे ऑब्जेक्ट में या अनदर ऑब्जेक्ट में मैंने क्या किया, एक्स प्लस वन, एक्स वो है जिसके थ्रू ये ऑपरेटर कॉल होगा, उसके, उसका एक्स है, और वन एक एक का इंक्रीमेंट मैंने दोनों में करके दिखाया और ओ बी थ्री को मैंने रिटर्न करके दिखाया। अब देखो ओ बी वन में क्या आया, ओ वी वन की जो वैल्यू आपने गेट की है वो प्लस प्लस के थ्रू कॉल हो रहा है ये वाला फंक्शन, और क्या हो रहा है, इन दोनों में जो ओ बी वन की एक्स और वाई वैल्यू थी एक एक का इंक्रीमेंट होगा, और फिर ओ बी थ्री में रिटर्न होके आएगा, और ओ बी थ्री को मैं क्या करूंगा, प्रिंट करूंगा through the function show. One two, देखो टू थ्री हो गया, इसका मतलब चेंज हो गई वैल्यूज। बस अब मैं एक चीज और बताऊंगा कि जब मैंने कहा सिंगल ऑपरेंट पे काम करता है तो मुझे रिटर्न करने की भी क्या जरूरत है, तो मैं यहां से रिटर्न भी हटाता हूं। अगला प्रोग्राम जो मैं दिखा रहा हूं वो दोनों, अ, अ, ऑपरेंट को हटा के सिंगल ऑपरेंट पे लेके आता हूं इसको, और सही लॉजिक है भी वही, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बीच में डाला था ऐसा प्रोग्राम। देखो इस वाले में क्या हो रहा है कि इस वाले में ऑपरेटर के साथ कोई रिटर्न टाइप नहीं लगाया गया है। आप चाहें तो यहाँ पे वॉइड लिख सकते हैं, ठीक है, वॉइड, और फिर यहाँ पे क्या हुआ, विदाउट रिटर्न हो गया, विदाउट आर्ग्यूमेंट हो गया। तो जो ऑपरेंट आएंगे, मतलब जिस ऑपरेंट यानी कि एक ऑपरे-, अ, एक ऑब्जेक्ट की वैल्यूज आएंगी उन्हीं में प्लस प्लस और माइनस प्लस प्लस किया है मैंने, तो क्या होगा, यहाँ एक एक इंक्रीमेंट लग जाएगा। तो ओ बी वन सिर्फ एक ऑब्जेक्ट है, ओ बी वन का गेट डेटा लिया मैंने, गेट डेटा से दोनों वैल्यूज ली और दोनों में मैंने क्या कर दिया, प्लस प्लस किया, तो इंक्रीमेंट लग गया। और O B one dot show data, जो ओरिजिनल वैल्यू है उनमें इंक्रीज हुआ होगा वो शो हो जाएंगी। देखो आउटपुट अब वन एंड टू अगर डाला तो वन एंड टू का टू और थ्री आ गया। इस तरह से मैं ये कहूंगा कि इस तरह से हम एक यूनरी ऑपरेटर को भी ओवरलोड करते हैं। ठीक है, तो ओ यूनरी का भी प्रोग्राम आपको समझ में आ गया। इन सब के प्रोग्राम मैंने हालांकि अपनी वेबसाइट पे भी डाल रखे हैं, आप वेबसाइट पे भी इन प्रोग्राम्स को विद थ्योरी देख सकते हैं। ठीक है, आ, अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलने वाला हूं, वो होगा हमारा inheritance. Inheritance is the most important topic of the C plus plus. ठीक है, तब अगले वीडियो में हम मिलते हैं आपसे।